को ज़े मुझे लगता था हमेरी बड़ी इज़ध है स्कूल मेरे लोगों से बुलता था कि हर टीचर मेरा नाम जानता है sele आपको बहुत अच्छा लगता है कि हमारे टीचर हमारे नाम से पहचानते हैं ऐसा है कि नहीं है कोई भी टीचर है कहीं भी प्रार्थना हो या कोई भी गेस्टा है सबसे पहले अपना नाम पुकारा जाता है जब 9-10 सान का हो गया तो बात पता लगा कि नहीं इस्जत वाली बात नहीं है एक्शली हाइट का कॉम्बिनेशन बिताने के लिए कि छोटे बच्चे आगे आएं बड़े बच्चे पीछे जाएं उसके लिए मुझे आगे बुला लेते हैं मैं रात बार सो नहीं पाया लेकिन उस रात सोने के बाद में सुबह को ये संकल्ब लिया कि आज के बाद अगर जीवन में खड़ा होना है तो आगे खड़ा होना है बैठना है तो आगे बैठना है और ये करते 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 पता नहीं परमात्मा ने कैसी करपा की और बच्चो आज जिन्दगी में कहीं भी जाए अगर किसी के भी देश के किसी भी प्रहान मंतरीस मिलें या किसी मुख्य मंतरीस मिलें या मनीश भाइस मिलें तो प्यार हमेशा आगे बैठने का मिल जाता है, हमेशा आगे खड़े होने का मिल जाता है वो बढ़ाई देता हूँ, मतलब किस ये स्कूल देखके जिस तरीके की औरजा सपने देखे थे बच्पन में क्योंकि बहुत च्पटे च्पटे स्कूलों पढ़े हुए हैं हम लोग और सरकारी स्कूलों का एक अपना एक अंदाज होता है सरकारी स्कूलों में पढ़ने का अपना होता है और सरकारी, बोलते ना सरकारी, ये शबत बहुत सरकारी च्पना है लेजिन अगर इसका मीनिंए अंदर खूजने जाओं ति इतना बढ़ा है कि समंदर इतरह बढ़ा है हम चाहते हैं कि गल जिस तरीके से बात हो रही थी कि मनीश भाइन का कि हमारे स्कूल आगे देखो मैं कलपना नहीं कर सकता है कि इस तरीके का स्कूल सरकारी स्कूल हो सकता है जिसमें आप सरकारी होते हो जिसमें आपका नाम लिखा होता है कि हम सरकारी स्कूल हम पढ़ते हैं मैं दिल से ये बढ़ाई देता हूँ दिल से ये द्वा करता हो कि इस तरीके के सरकारी स्कूल पूरे देश के कोले कोले में गाउ गाउ तक बढ़ जाए तब तब होगा अपने जिस तरीके से बच्चों को पढ़ाई का मौका नहीं मिलता बहुत बच्चों को सीखने का मौका मिलता है हम पढ़ते क्यों हैं बड़ी अच्छी बड़ा अच्छा प्रशन पूछा हम पढ़ते क्यों हैं क्या कब क्यों कहा कैसे अगर जीवन में पांच प्रशन आप लेके चलोगे तो मैं खुद आपको इस बात का उदाहनक में खुद गवा हूँ कि क्या कब तू कहा कैसे क्या जब ये पांचों में फाइब ड़ी फाइब ड़ी अगर लेके आप चलते हो जिन्दगी में यहां से गेट से बाहर भी निकलोगे तो आपके अंदर आएगा कि कहा जाना है क् कैसे जाना है क्या करना है तो ये पांच पांच अगर आप फाइब ड़ी लेके चले तो आपको जिन्दगी में कोई पचाड ने सकता चाहोगे तो आप में मेरी हमारी कोई बच्ची अंतरिक्षिक जा सकती है और हमारी कोई बच्ची यहीं पे यहां से सीख के और जिस आपने पूस्तों को सम्हाल के आपके सामने चले जाएंगे नहीं मिलता है पढ़ाई का मौका हमारी यहीं इच्चा है कि आप खूप पढ़ें पढ़ने के साथ में क्यों पढ़ें आचार के लिए पढ़ें बिवहार के लिए पढ़ें संसकार के लिए पढ़ें रिष्टों के लिए पढ़ें नातों के लिए पढ़ें क्योंकि आज रूल विलेच आज पहले हम लोग बच्पन में जब हम बच्पन पढ़ते थे तो हम सी लिखते थे कि भूगोल में कि आज साथ समंदर है साथ महादीफ है ये है वो है और सुबह से लेके शाम तक पीक हाथ से लेके दूसरे हाथ में आज मोबाइल के रूप में हम साथों समंदर अपने हसाथ लेके गुरूम रहे हैं कितना माहुल चेंज हो गया है कि वाइल के रूप में हाथ में कोई भी चीज आई तो तुरंट क्योंकि पहले हम इंसाइकलोपीडिया पढ़ते थे कि कोई भी किसी की भी रिसर्च करनी है इंसाइकलोपीडिया में जाओ आज इंसाइकलोपीडिया आपका मोबाइल है तो मुझे इतनी खुशी जतना अपने करियर को लेके खुशी होती है जब एजूकेशन के रूप में किसी से बच्चे बच्ची से मिलने की जब मौका मिलता है तो मैं अपना सो भागे समझता हूँ कि यही तो हम बैठते थे, यही तो हम बैठते थे शेटान बहुत थे लेकिन उस शेटानी में आपको एक चीज़ जरूर बताना चाहता हूँ कि कि खूब हसो, खूब खेलो, खूब कुदो लेकिन हमेशा अपने आपको टॉप पिलाने की कोशिश करो और टॉप के साथ में यह कभी मत समझना कि आपकी क्लास में कोई थर्ड डिविजन आया है और आप अंक गनित में या आप किसी में टॉप प्याय हो तो जो थर्ड डिविजन आया है, वो थर्ड डिविजन नहीं हो वो किसी तूसरी फिल्ड का फर्स डिविजन बंदा है क्योंकि फस्ट तो एक ही को आना है सेकेंड दूसरे को आना है थर्ड तीसरे को आना है लेकिन हम हमेशा बोलते हैं कि ये इसके नंबर सबसे जादा है जिसके नंबर सबसे जादा है उसको भी बहुत सारा प्यार लेकिन जिसके नंबर सबसे कम है इसके मतलब वो किसी दूसरी फिल्ड का मास्टर ले इसलिए कभी रोना मत करो जो 3 डिविजंट हो सकता है वो 3 डिविजन आया हो लेकिन हो सकता है कि Whether ब में भी गे अधिव Luther मालने मैं लड़का हो या लड़ती stress.- कभी भी मैं सोचो क्व सब्सक्Miss评划 अगर आपकी थर्ड डिविजन भी आए आप करी माइस मत करना क्यों आप हो सकता है कि पढ़ाई में थर्ड डिविजन दो अगार हो सकते हैं पढ़ाई में ऊजारों मौके हैं अग्रिर्म हमेशा है बिखा लेते थे कि हम दिखते नहीं थे रक्षाचे में जब मैं पढ़ता था सुनासीना जूनियर हाई स्कूल बंडा में यहां से 200 किलोमेटर दूर यह गाउ है वहाँ पे जब पूरे स्कूल में हमारे सबसे ज़्यदा मार्क आए तो हमें प्रिस्पल सहाब ने अनाउस किय कि राजपाल यादव ने सबसे ज़्यदा मार्क पाए हैं तो सब लोग देख रहें राजपाल यादव है किदर और मैं ऐसे करा था कि मैं इधर हूँ मैं इधर हूँ यह चीज़ में वो फज्टिविजन के मार्क जरूर थे लेकिन जब यहां से निकल के जीवन की पाठश इनकल करकें जिवन की पाठशदा में आप किसी से बात करो नोग यह बोलें कि आप कौन से स्कोल से पढ़ए हो तो आप बताओ इस पढ़ेए तो इन दीवारों को प्रट फील हो कि यहां से निकल के जब किसी जीवन की पाटशाला में जाओ तो आप दो मुनें क्या बच्चा है या क्या बच्ची है बहुत सारे फ्यार करता हूँ बहुत सारी बातें करना चाहता हूँ सारी नारी शक्ती को पढ़ा हुआ हमेशा आपको खूब पढ़ाएं अब खूब कढ़ाएं क्योंकि पढ़ाई के साथ में कढ़ाई बहुत जरूरी है जितनी पढ़ाई करते जाओगे